Hello student, welcome to botany after class. Mjpru University की सारी अपडेट पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिल जाएं। स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं B A, B S C, B com third semester के एग्जाम फॉर्म के बारे में। काफ़ी बच्चे परेशान हैं और उनको बड़ी दिक्कतें आ रही हैं फॉर्म भरने में कि सर ये वोकेशनल सब्जेक्ट क्या था, सर ये एस जी पी ए कहाँ भरेगा, कौन से भरेंगे हम, पहला फर्स्ट सेमेस्टर वाला भरें या सेकंड सेमेस्टर वाला भरें, और सर ये वाई जी पी ए भी आया था ये कहाँ पे भरें। पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कैसे वोकेशनल सब्जेक्ट सेलेक्ट, सिलेक्ट करना है, कैसे आपको कौन कौन से सब्जेक्ट को छेड़ना नहीं है, मतलब कुछ भी जो भी संशोधन करने हैं पूरे संशोधन बताऊँगा स्टेप बाय स्टेप। देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था ये वीडियो केवल आपके लिए बनाया जाता है, तो इस वीडियो को आप पूरा देख लीजिए। ऐसा नहीं कि यहाँ पे व्यूअर्स के लिए बड़ा वीडियो बना रखा है, पूरा स्टेप बाय स्टेप समझाने में कुछ टाइम लगेगा। तो मैं पाँच मिनट का वीडियो समथिंग है ये, और पूरा स्टेप बाय स्टेप एक एक करके मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ, पूरा बताऊँगा कैसे आपको क्या भरना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको एक मोस्ट पहले सबसे पहले काम करना है कि जब भी आप फॉर्म भरने जाएँ सबसे पहले आपको कॉलेज से कंफर्म करना है कि वोकेशनल सब्जेक्ट कौन सा है। जो वो कॉलेज वाले चयन करेंगे वही आपका वोकेशनल सब्जेक्ट माना जाएगा। तो अपने कॉलेज से बात कीजिए। कल मैंने आपको पूरी लिस्ट दिखाई दी वोकेशनल सब्जेक्ट की, अगर वीडियो नहीं देखी हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जाइए और पहले उसको वोकेशनल सब्जेक्ट की पूरी लिस्ट देख लीजिए। उसके बाद में अपने कॉलेज में कांटेक्ट कीजिए, फ़ोन कीजिए या फिर जाइए कॉलेज में, वहाँ जाके पता करिए कि सर वोकेशनल सब्जेक्ट आप हमारे लिए कौन सा सिलेक्ट कर रहे हैं, B A, B S C, B com. हो सकता है कि कॉलेज वालों ने सेम ही कर दिया हो, ठीक है। अगर अलग-अलग हो तो आप पहले कॉलेज में पूछ लीजिए कि सर हमारे लिए कौन सा वोकेशनल सब्जेक्ट इसमें सेट करना है, ठीक है। नंबर एक बात। अब दूसरी बात, उसके बाद मैं आपको बताऊं, अगर आप खुद से फार्म भर रहे हैं तो आपके पास में स्कैन करना होना चाहिए, स्कैनर के स्कैन करके आप फोटो रख लीजिए, और फोटो नहीं आपके पास में डॉक्यूमेंट की होनी चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए आपके पास। उसके बाद में आपका जो मार्कशीट है जो आपकी अभी निकली हुई है कंप्यूटर वाली वो भी लग जाएगी, और उसके बाद में इंटर हाई स्कूल जो भी आप है ट्वेल्थ एंड टेंथ की वो भी आपके पास होनी चाहिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास हों सबमिट। अगर आप कैफ़े पे जाते हैं तो वो भी स्कैन करके आपके रख लेगा, ये आपके चाहिए होगा। और अब मैं बताऊंगा आपको एस जी पी ए कहाँ भरना है, कैसे भरना है। वोकेशनल सब्जेक्ट हमें मिल चुका होगा कि हमने वोकेशनल सब्जेक्ट अपने कॉलेज से पहले ही पता कर लिया है। उसके बाद में एस जी पी ए दो जगह लिखा हुआ है, आप देखना उसमें एक प्रीवियस लिखा हुआ है तो वो आपके फर्स्ट सेमेस्टर वाला है, और जो कंटिन्यू वाला है अभी जो लिखा रहा है वो आपके सेकंड सेमेस्टर वाला है। तो इन दोनों को एस इसमें कंफ्यूजन ना हो कि उसमें कौन सा भरना है, क्योंकि फॉर्म में अभी मैं दिखाऊंगा आपको, तो आप देख लेना कि उसमें एक ऑप्शन आ रहा है कि ये भरना है तो कौन सा भरना है। तो ये बताऊँ मैं आपको कि उसमें किस प्रकार से भरना है। अभी आपका पूरा फॉर्म जो आपके रिजल्ट आया नहीं, उस रिजल्ट के पास भी लेके जाऊँगा, पूरा फॉर्म कंप्यूटर स्क्रीन पर एक एक करके स्टेप बाय स्टेप पूरा भर के दिखाऊंगा, फिर विद सॉल्यूशन कि सारे जो भी डाउट्स हैं ना सारे क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद में बच्चे कहना है कि सर इसमें फ़ीस का क्या है, तो देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से हैं तो उसका फ़ीस अलग होगा, अगर आप प्राइवेट या सेमी गवर्नमेंट कॉलेज से हैं तो उनका फ़ीस अलग है। और उसके बाद में आप अगर बैक है आपके एग्जाम में, जो फर्स्ट सेमेस्टर में आपके एग्जाम दिए थे तो उसमें एक सब्जेक्ट में बैक है, दो सब्जेक्ट में बैक है, तो उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर फीस भी चेंजेस है, ठीक है। और B A, B S C, B com इनका भी फीस, क्योंकि जब कोर्स अलग है तो फीस भी अलग होना चाहिए, क्योंकि प्रैक्टिकल के बेस पर भी यहाँ पर फीस बढ़ जाती है और घट जाती है। तो आप ये बात फीस जैसे ही आप फॉर्म भरेंगे आपकी फाइनल जितनी भी दिखेगी ना वो आपको सबमिट करनी होगी। ऐसा नहीं है कि आपको कुछ उसमें कंसेशन मिल जाए। मैंने आपको पहले ही बताया था फीस जो है mjpru यूनिवर्सिटी की, जैसे ही आप फॉर्म अपना फिल करेंगे आपके फॉर्म में तुरंत लिख के आ जाएगा कि भाई इतने इसमें बैक है और ये पूरा फीस है, आपका फीस यहाँ पे होगा। और बैक फॉर्म भी उसके साथ साथ भर देना, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि 3rd सेमेस्टर के साथ ही आपके बैक एग्जाम भी होने ही हैं, कंडक्ट कराने हैं mjpru यूनिवर्सिटी के, इसलिए उन्होंने उनके साथ में दे रखा है। फर्स्ट सेमेस्टर में जो बैक होती है वो 3rd सेमेस्टर में जाके होगी और सेकंड सेमेस्टर में जो बैक आई है आपके वो फोर्थ सेमेस्टर में जाके क्लियर होगी। आपको क्लियर करना है बैक तो अभी फॉर्म भर दीजिए। अब मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए सबसे पहले आपने आधार कार्ड लिया, उसके बाद में आपने स्कैन किया है आपका 12th का मार्कशीट, आपने किया है हाई स्कूल का मार्कशीट, उसके बाद में आपने अभी जो मैंने आपको बताया था कि जो लास्ट टाइम का मार्कशीट जो निकला हुआ है उसमें पहले सबसे पहले साइट पे जाइए। देखिए ये साइट है, यहाँ पे आपको पहले अपना रोल नंबर जो डालना है, उसके बाद में अपने नाम वगैरह डाल के साइट से यहाँ पे ओके, अब देखिए लॉगिन हो जाते हैं। अब ये लॉगिन होने के बाद में सबसे पहले आपको यहाँ पे सब्जेक्ट जिसमें भाषा में जिस भाषा में आपको देना है वो चेंज कर लेना है, हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम। उसके बाद में ये देखिए सब्जेक्ट सब लिखे आएंगे, इनको नो चेंज करना है। अब आता है वोकेशनल सब्जेक्ट, यहाँ पे जो भी हो, जैसे कि हमारे कॉलेज के यहाँ पे जिम वाला ट्रेनिंग का ये कर दिया है, तो ये जिम वाला सबके लिए कंपलसरी हो गया। उसके बाद में आके यहाँ पे सब कौन सा है, सेकंड ईयर है, थर्ड ईयर है, ये फाइनल आपको यहाँ पे ये कोई सेकंड सेमेस्टर यहाँ पे लिख देना है। अब यहाँ पे आएगा ये, देखिए अब यहाँ पे क्या है पता है, एस जी पी ए लिख रहा है, यहाँ पे दोनों को मिक्स करके लिखना है आपके फर्स्ट एंड सेकंड, तो इसका मतलब वाई जी पी ए, जो वाई जी पी ए आपके लिखा है वो यहाँ पे एंटर कर देना है। उसके बाद में यहाँ पे देखिए कुछ बाकी सब सब कुछ सेट होगा, आपको बस नेक्स्ट कर देना है। तो यहाँ पे एस जी पी ए लिखा है, लेकिन यहाँ पे दोनों का ऐड करके मतलब वाई जी पी ए लिखना है। अभी आ जाएगा यहाँ पे आपको देखो, यहाँ पे संशोधन करने के लिए कुछ ऐसा है विशेष नहीं है, बस यहाँ पे आपको संशोधन, यहाँ पे आपका पिक्चर वगैरह सब कुछ ऑटो फिल है, इसमें भी कुछ नहीं करना है संशोधन। जाइए नेक्स्ट पे, बस उसके बाद में फीस कट जाएगा, ये फाइनल हो गया। इसके बाद में कुछ संशोधन नहीं करना आपका, देख लीजिए सब्जेक्ट ये हो गए। दोस्तों को भी सेंड कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगा हो। Thank you for watching student, thank you for comment, thank you for support, thank you student.